भारत के नगरों में अयोध्यासी कहानी बसी हुई है जहां हिंदू धर्म को नीचा दिखाने के लिए और अपने आपको इस्थापिर्ट करने के लिए आकरांता उन्हें जाजाने कितने ही आक्रमर किये फिर भी हिंदू समाज उन्हें माग परता गया आज नाम पंच्वी के अफसर पर हम आपको ऐसी जगा लेकर चलेंगे जिसे मद्यप्रदेश की अरुध्या कहा जाता है नाम पंच्वी का त्योखार आज के दिन यहां हिंदू धर्म के लोग एकत्रितों कर सांकेतिक पूजा करते हैं साथ ही है कामना भी की मंदिर के तालों को ओल दिया जाए मद्यप्रदेश के विदीशा शहर में इस्तित विजय मंदिर का निर्मान काल संभपताह नवी या दसवी सदी माना जाता है जिसे चालुक क्वंशी राजा क्रश्ण देब किरपधान मंत्री बाचस्पती ने वनवाया था उस काल में विदीशा भारत के प्रमुक नगरों में माना जाता था दन संपदा और अपने एश्वर रेवा वैभब के कारण यह मुस्लिम आकरंताओं की आँकों में काटे की तरह खटकता था यह मंदिर तक कालीन समय में विश्व के विशाल और बिराट मंदिरों में सामिल था विजय मंदिर की के स्तित सूर्य मंदिर से भी की जाती है यह भब्य और दिव्य मंदिर ज्यादा समय तक सुरक्षित नहीं रह सका 1233-34 में मुस्लिम हमलावर इल्तोतमिस ने इस पर हमला कर दिया मंदिर के साथ वह विजीशा नगर को भी लूट गया संगर्शील तकालीन समाज और राजा ने 1250 में इसका पुनरधार कराया परन्तु 1290 में अलवदिन खिलजी के गुलाम मलिक काफूर ने विदीशा नगर पर आक्रमर कर विजय मंदिर को पुनहा द्वस्त कर दिया मलिक काफूर ने वहारा की सुन्दर मूलतियों को भी नश्ट कर दिया वह यहां से 8 फीट की समाज का अपमान देख सके ताकि प्रती दिन वह हिंदू समाज को अपमानित होता देख सके विजय मंदिर पर हमलों का सिलसला यहीं नहीं रुका 1469 में महमूत खिल जी और फिर 1532 में बाहदुर साह ने इस मंदिर और सहर पर हमला करके से लूटा विदी से सहर और विजय मंदिर 700 बरसों तक मुस्लिम मताताईयों से लड़ता जूचता रहा लेकिन कभी हार नहीं माना यह मुस्लिम सासकों के हिदय में सूल बनकर हमेशा चुपता रहा 1432 में ठक हार कर औरंगजेब ने इसे तोपों से उड़वा दिया इसके सवी भाग खंडेत हो गए जिसके बाद मंदिर को औरंगजेब ने मस्जिद का स्वरूप दे दिया हाला कि 1760 में विदीशा के पेशवा मराठा सासकों ने से पुनर उद्धार करवाया उन्होंने इस मंदिर को पुनहा मंदिर का स्वरूप दिया परंतु दो बारा उसे पहले जैसा भव्व्य और दिव्व्य स्वरूप प्रदान नहीं किया जा सका जिस बैवफसाली मंदिर को धरासाई करने के लिए इतने प्रयास हुए वह आज भी अपने होने का सबूत दे रहा है हम अपनी सरकार से अपील करते हैं कि इस मंदिर को पुनर स्थापित करने के लिए प्रयास किये जाए साथ ही ताले में बंद हमारे आराद को डर्सनों के लिए खोला जाए बहाँ पर पूजन अर्चन हेतु नागरिकों को अनुमती दी जाए क्योंकि विजय मंदिर हमारा है यह मंदिर हम सभी के पूरवजों का है जिन्होंने अपनी अटूट सद्धा के बल पर इस मंदिर का निर्मान कराया था ताकि लोग यहां आकर पूजन अर्चन कर सकें विजय मंदिर का पुनरदार हो एवं विजय मंदिर पुनहा इस्थाबित हो एवं विजय मंदिर पुनहा शर्दारों के लिए खोला जाए ऐसी अपील हम अपनी सरकार से करते हैं